हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल टॉपिक स्टडी में। तो आज का जो हमारा टॉपिक है क्लास सेवन साइंस, जो चैप्टर नंबर टू है क्लास सेवन का, न्यूट्रिशन इन एनिमल्स, उसे मैं आप लोगों को पढ़ाऊँगी। जिसमें पहला हम लोग जो टॉपिक कवर करेंगे इस वीडियो में, हम लोग उसको देख लेते हैं। इसमें पहला टॉपिक है एनिमल न्यूट्रिशन के बारे में जानेंगे। Animal nutrition, ways of food intake, any human digestive system के बारे में जानेंगे, steps in human digestion, important gland related to digestion, इसके बारे में हम सभी लोग जानेंगे। डाइजेशन इन हर्बीवोरस, जो जो एनिमल्स होते हैं वो कैसे डाइजेशन करते हैं इसके बारे में जानेंगे। और nutrition and digestion in amoeba, amoeba कैसे डाइजेशन करता है उसको भी हम लोग जानेंगे इस वीडियो में। इतने सारे टॉपिक्स हैं जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम वीडियो को। एनिमल न्यूट्रिशन इंक्लूड्स, एनिमल जो न्यूट्रिशन उसमें क्या क्या इंक्लूड है, nutritional requirement, mode of intake, utilization by the body. Essential nutrients आप सब लोग जैसे जानते हैं, carbohydrate, carbohydrate, fats, proteins, vitamins, minerals, ये जो पांच होते हैं carbohydrate, protein, fats, vitamins and minerals, ये सभी बहुत ही ज़्यादा आवश्यक जो होते हैं न्यूट्रिएंट्स होते हैं। उसके बाद में आता है डाइजेशन। डाइजेशन में क्या होता है, डाइजेशन प्रोसेस में जो हम कॉम्प्लेक्स फूड, जो हम फूड को लेते हैं उस फूड को ये सिंपल सब्सटेंसेस में फोड़ता है, जैसे कि ब्रेक कर देता है सिंपल सब्सटेंस में। जैसे कि मैंने इस फिगर में दिखाया है, ये, ये जो कॉम्प्लेक्स फूड है इसको सिंपल मॉलिक्यूल्स में ये तोड़ रहा है, जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं ये सिंपल मॉलिक्यूल्स में इसको तोड़ दे रहा है। Complex substance equal simple substances. The mode of intake of of food vary in different organism. जो सभी जो डिफरेंट ऑर्गेनिज्म होते हैं वो फूड को लेते कैसे हैं इसके बारे में हम जानेंगे। Name of animals, kind of food and mode of feeding. Snail जो होता है वो सॉलिड फूड लेता है, सॉलिड एंड लिक्विड, और इसका जो मोड ऑफ फीडिंग होती है वो क्रैपिंग टाइप होती है। और जो एंट होती है ये सॉलिड लेती है, solid kind of food, biting, biting करती है। ईगल जो होता है वो मीट को लेता है, टेयरिंग करती है। और जो हमिंग बर्ड होता है, हमिंग बर्ड ये नेक्टर काइंड ऑफ फूड इसका क्या है, नेक्टर है। और जो मोड ऑफ फीडिंग करती है सकिंग, सक करती है फूड को। लाइस जो है ये लिक्विड करती है और ये सक करती है। ये भी मॉस्किटो है, liquid, biting and sucking, butterfly nectar and sucking, liquid sucking, house fly जो होती है। इतना हमने इसमें इतने डिफरेंट टाइप्स के जो ऑर्गेनिज्म हैं इतने इसमें मैंने लिखा हुआ है। Snail, solid and liquid, mode of feeding and kind of fooding feeding है।
उसके बाद का जो हमारा टॉपिक है वो है nutrition in starfish. Starfish में क्या होता है, जो स्टारफिश होती है ये हार्ड सेल से कवर हुई होती है। स्टारफिश जो होती है वो एक हार्ड सेल से कवर हुई रहती है। जब स्टारफिश जो होती है अपनी स्टोमच को, अपने माउथ को बाहर, अपने स्टोमच को बाहर निकालती है और जो सॉफ्ट एनिमल्स होते हैं, जो सॉफ्ट एनिमल्स होते हैं उनको ये अपने माउथ के थ्रू स्टोमच में ले जाती है और इसका जो स्टोमच होता है वो बाहर निकला रहता है और जब वो सॉफ्ट एनिमल्स को ले लेती है उसके बाद में इसका जो स्टोमच रहता है वो फिर से बॉडी के इसके अंदर चला जाता है, बैक हो जाता है। स्टेप्स इन एनिमल न्यूट्रिशन, इसके बाद में हम जानेंगे steps in nutrition, step in animal nutrition. इसमें क्या होता है, पाँच होते हैं, जिसमें है digestion, डाइज ingestion, digestion, absorption, assimilation and egestion. तो सबसे पहला जो स्टेप है हमारा वो है इजेशन। इजेशन में क्या होता है कि ये method of obtaining food by an animal. इस प्रोसेस में जो एनिमल्स होते हैं वो फूड को ऑब्टेन करते हैं। और सेकेंड है डाइजेशन। डाइजेशन में होता है, मैंने जैसे आप लोगों को पहले बताया, breaking down complex food into simpler molecules. जो डाइजेशन में होता है कि जो कॉम्प्लेक्स फूड होते हैं जिसको हम लेते हैं उसको ये सिंपल फॉर्म में छोटे छोटे टुकड़ों में ब्रेक करता है। उसके बाद में थर्ड है एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन में होता है taking of digested food particles into blood. जो हमारा डाइजेस्टेड फूड होता है वो ब्लड में जाता है। एंड थर्ड फोर्थ है एसिमिलेशन। एसिमिलेशन में होता है utilization of digested food for energy and materials essential for the body. जो यूटिलाइजेशन होता है, जो डाइजेस्टेड फूड होते हैं उसको हम एनर्जी में कन्वर्ट करता है। उसके बाद है इजेशन। इजेशन में क्या होता है कि removal of waste from the body, जो हमारे वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं उसको हम रिमूव करते हैं अपनी बॉडी के थ्रू, जो एनिमल्स होते हैं। Part of digestive digestive system, जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है उसके बारे में हम जानेंगे। ये ह्यूमंस के बारे में दिया गया है, ह्यूमन ह्यूमन का डाइजेस्टिव सिस्टम होता है। इसमें जो डाइजेस्टिव ट्रैक इंक्लूड, इसमें कितने कितने भाग इंक्लूड हैं। पहला है माउथ और दूसरा है बकल कैविटी, थर्ड है फूड पाइप, फूड पाइप यानी ओसोफेगस, एंड फोर्थ है स्टमक, फिफ्थ है स्मॉल इंटेस्टाइन एंड सिक्स्थ है लार्ज इंटेस्टाइन एंड रेक्टम। उसके बाद में the gland associated with the alimentary canal के बारे में जानेंगे। इसमें जो जो हमारी बॉडी में कितनी ग्लैंड्स होती हैं, फोर ग्लैंड्स होती हैं, जिसमें हमारा है पहला है salivary glands, liver, pancreas, gall bladder. इसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे। Salivary glands, liver and pancreas, इसको आप ध्यान रखिएगा।
उसके बाद में आता है हमारा जो उसके बाद का टॉपिक है माउथ। माउथ में क्या होता है कि जो माउथ होता है, we intake the food through mouth, chew the food with with teeth and break the food mechanically into small pieces. जो माउथ होता है ये फूड को लेने में हमारी हेल्प करता है और उसको चबाने में भी हमारी हेल्प करता है। टीथ जो होता है वो जो फूड होते हैं उसको स्मॉल पीसेस में ब्रेक कर देता है। उसके बाद में आता है there are two sets of teeth. जो टीथ होते हैं वो टू सेट्स होते हैं, पहला होता है मिल्क टीथ एंड दूसरा होता है परमानेंट टीथ। मिल्क टीथ जो होता है ये बीस ट्वेंटी नंबर होते हैं इसके, एंड जो परमानेंट टीथ होता है वो टोटल थर्टी टू होता है। उसके बाद में जानेंगे फंक्शंस, आवर टीथ की कितने फंक्शन होते हैं। इंसीजर जो होता है वो हमारी बॉडी में होते हैं टोटल, जो हमारे टीथ होते हैं टोटल इंसीजर वो होते हैं फोर पेयर्स होते हैं इसके। कितने होते हैं? फोर पेयर होते हैं इंसीजर के, जो कि फूड को सीजर के जैसे कट करता है। इसका काम जो होता है, इसके फोर पेयर होते हैं, यानी टोटल इंसीजर जो होते हैं वो एट टीथ होते हैं इसके। जैसा कि इस फिगर में आप देख सकते हैं जो इंसीजर है वो फोर है। इधर देखिए नीचे की तरफ फोर है और ऊपर की तरफ भी फोर होगा, टोटल हो जाएगा एट। इंसीजर हो गया एट। एंड जो उसके बाद में आता है सेकंड कैनाइन जो होते हैं वो टू होते हैं और टू पेयर्स होते हैं, तो टोटल हो गए फोर। और उसके बाद में आता है प्रीमोलर्स, प्रीमोलर्स होते हैं फोर, ये भी फोर होते हैं, फोर पेयर्स होते हैं, टोटल हो गया एट। एंड जो मोलर्स होते हैं वो सिक्स होते हैं, इनको विजडम टीथ भी बोला जाता है क्योंकि ये हमेशा रहते हैं, परमानेंट टीथ होते हैं ये। ये होते हैं सिक्स, तो टोटल हो गया six six twelve eight and eight and four. इसको ऐड करेंगे टोटल आ जाएगा थर्टी टू। कैनाइन टीथ जो होता है ये फूड को फॉर्क के जैसे काटता है। Premolars and molars to grind the food, ये जो मोलर्स एंड प्रीमोलर्स होते हैं ये भोजन को ग्राइंड कर। उसके बाद में आता है dental formula. Tooth decay, tooth decay कैसे होता है? To the stage of tooth decay, steps of tooth decay. Left over food in the mouth, हम लेफ्ट लेफ्ट साइड से माउथ में फूड लेते हैं और बैक्टीरिया जो होता है वो इसको ब्रेक करता है शुगर में, उसके बाद में प्रोड्यूस होती है acid. These acids damage the enamel of our tooth, फिर टूथ डिके जो होता है वो स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद में आता है हमारा टंग। टंग क्या होता है? Tongue muscular organ in the mouth. ये माउथ में एक मस्कुलर ऑर्गन जो पिंक कलर का होता है, covered with moist pink tissue muca mucosa, ये मॉइस्ट पिंक कलर के टिश्यू से ढका होता है। Tongue bumps called papillae present, जो पैपेले होती है, ये लगभग हमारे लगभग थाउजेंड टेस्ट बड्स होते हैं से ढका हुआ होता है ये पैपेले। टूथ देखिए जो मैंने अभी बताया वो इसमें देखिए, जैसे कि पहला जो स्टेज होता है ये बहुत ही बिल्कुल भी इसमें पेन नहीं होता है। दो सेकेंड होता है are not, these stage are not painful. जो फर्स्ट होता है और जो सेकेंड होता है इसमें बिल्कुल भी नहीं होता है। This stage is painful. जो थर्ड होता है एंड देखिए इन टीथ डेंटिन, इसमें थोड़ा बहुत पेन होता है। This stage is very painful. और उसके बाद में जो थर्ड होता है वो होता है ज़्यादा पेनफुल होता है। उसके बाद का टॉपिक है हमारा functions of teeth. To know the taste, जो टंग होती है ये हमें हमें जानने में इसकी भी हेल्प करती है कि टेस्ट कैसा है, और फूड को भी सलाइवा में मिक्स करने में हमारी हेल्प करती है, और भोजन को लेने में अंदर करता है, अंदर ले जाने में भी हमारी हेल्प करती है, और बातें करने में भी जो हमारी टंग होती है वो हेल्प करती है। Taste areas on the human tongues, इसके जो एरियाज़ हैं, स्वीट जो होता है वो टिप पे, एकदम टंग के टिप पे होता है। अभी इसको आपको हम फिगर दिखा देते हैं। Salt at the either side of the front of the fork, sir जो होता है वो behind the salty buds, salty के एकदम जस्ट ऊपर होता है, और जो बिटर होता है वो एकदम बैक में होता है। Taste buds help to taste replaced by every two weeks. जो टेस्ट बड होते हैं ये प्रत्येक दो हफ्ते बाद रिप्लेस चेंज होते रहते हैं, और जो लगभग एक पर्सन में दस हज़ार टेस्ट बड से भी ज़्यादा टेस्ट बड होते हैं। स्मोकिंग से करने से ये जो टेस्ट बड होते हैं ये कम हो जाते हैं। जो टंग प्रॉब्लम्स क्या हो क्या होती हैं, sore, swelling, tongue cancer, tongue ulcer, इतने सारी टंग प्रॉब्लम्स होती हैं हमारी। इसको अगर हम ओरल हाइजेनिक फूड्स लें तो फिर ये नहीं होती हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं स्वीट जो होता है एकदम टिप पे होता है, उसके बिहाइंड इसके बगल में जो होता है साल्ट होता है, उसके जस्ट ऊपर होता है और उसके बाद में होता है बिटर, बैक में साइड में बिटर होता है। उसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ओसोफेगस है। ओसोफेगस जो होता है माउथ से जो फूड होता है वो इंटर करता है ओसोफेगस में, और इसके जो ओसोफेगस होता है उसकी लंबाई है ट्वेंटी टू से ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। ये जो ओसोफेगस होता है इसका स्ट्रक्चर एक ट्यूबलर ट्यूब टाइप में होता है। इसमें जो भोजन होता है वो जाता है पेरिस्टालिसिस मूवमेंट, जैसे समुद्र की लहरें होती है उसी को बोलते हैं पेरिस्टालिसिस मूवमेंट। उसके बाद में आता है स्टमक। स्टमक जो होता है वो ओसोफेगस के थ्रू स्टमक में आता है। स्टमक में जो होता है इसका जो शेप होता है वो जे शेप का होता है, muscular way, located at the left side of the upper abdomen. It about thirty centimetre long and the fifty centimetre wide. ये थर्टी सेंटीमीटर लॉन्ग होता है और फिफ्टी सेंटीमीटर जो होता है वाइड होता है। It can hold two litres of food at a time. ये एक, एक टाइम में टू लीटर्स जो भोजन को रखता है, अपने फूड में रख सकता है। सिक्रीशन ऑफ स्टमक, स्टमक जो होता है जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड पाया जाता है स्टमक में, जो कि बैक्टीरिया को मारता है और प्रोटीन को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। ये स्टमक का पूरा फिगर है, जैसे इसमें पार्ट्स दिए गए हैं।
ये है फंडस, स्टमक का जो पार्ट है ये है फंडस। और इसकी जो पाइप आई हुई है ट्यूबलर टाइप में, इसे बोलते हैं हम ओसोफेगस। और ये जो इसके जस्ट नीचे है कार्डिया, बॉडी ऑफ स्टमक, जो लाइन टाइप में हुआ है इसे हम बोलते हैं लॉन्गिट लॉन्गिट्यूडिनल लेयर। उसके बाद में सर्कुलर लेयर, सर्कुलर टाइप में जो है इसको हम बोलते हैं सर्कुलर लेयर। उसके बाद में आता है ओब्लिक्यू लेयर। और उसके बाद में जो उसके नीचे है, उसके नीचे के पार्ट्स हैं, इसको हम बोलते हैं पायलोरिक स्फिंक्टर। और उसके बाद में है इसे हम बोलते हैं lesser curvature, duodenum, gastric gastric flat, duodenum, greater curvature, oblique layer. इस, इसके सारे पार्ट्स हैं, इसको आप पूरा फिगर देख सकते हैं। जो स्टमच होता है इसमें जो डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं इसके थ्रू ये सिंपल फॉर्म में प्रोटीन को ब्रेक डाउन करता है। उसके बाद में आता है हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन जो होता है ये इसमें जो फूड आते हैं वो स्टमच के बाद में स्मॉल इंटेस्टाइन में इंटर करते हैं। It's highly coiled structure about seven point five metres long. ये जो होता है ये seven point five metre long होता है, सेवन पॉइंट फाइव मीटर लॉन्ग होता है। And receive secretion from pancreas and liver. Pancreas and liver को ये सिक्रीट रिसीव करता है। It walls also secrete some juices. Digestion is complete in small intestine. जो डाइजेशन कंप्लीट होता है हमारी जो बॉडी में वो स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। Small finger like structure called villi to increase the area of absorption. जो स्मॉल फिंगर लाइक में स्ट्रक्चर होता है उसे हम विली बोलते हैं। ये जो होता है एरिया ये एब्जॉर्बेशन एरिया होता है। उसके बाद में हमारा आता है लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन जो होता है ये इसमें जो भोजन होते हैं वो स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद में लार्ज इंटेस्टाइन में आते हैं। It's about one point five metres long और ये वन पॉइंट फाइव मीटर लॉन्ग होती है। Shorter and wider than the small intestine. ये छोटी भी होती है और उससे कम चौड़ी भी होती है स्मॉल इंटेस्टाइन के। Then absorption of water take place here. यहाँ पर एब्जॉर्बेशन होता है वाटर एंड आयरन का होता है, वाटर एंड आयरन का यहाँ पर एब्जॉर्बेशन होता है। Undigested food is removed as faecal matter. उसके बाद में यहाँ से जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं उसे यहाँ से रिमूव कर दिया जाता है। उसके बाद में यहाँ जाता है पार्ट्स ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन। इसके जो पार्ट्स होते हैं होते हैं डेडोमिनम, जेजुमिनम एंड इलियम। ये देखिए आप यहाँ पे जैसे कि ये है डेडोमिनम एंड उसके बाद में है ये जेजुमिनम एंड इलियम दिया हुआ है जैसे कि।
और उसके बाद में आता है लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन जो होता है, इसके जो पार्ट्स हैं, इस पार्ट्स को हम बोलते हैं ट्रांसवर्स कोलोन। और उसके बाद में जो साइड में दिया हुआ है ascending colon, ileocecal colon, appendix and terminal ileum, descending colon, sigmoid rectum and anus. उसके बाद में जो फेशियल मैटर होते हैं उसको रिमूव कर दिया जाता है। उसके बाद का जो हमारा टॉपिक है वो है रेक्टम एंड एनस। रेक्टम जो होता है, रेक्टम में लार्ज इंटेस्टाइन में जो फेशियल मैटर होते हैं उसको रेक्टम में भेजा जाता है। और ये जो होता है ये 50 सेंटीमीटर, इसकी जो लंबाई होती है 50 सेंटीमीटर होती है। और ये ओपन होता है जाकर के एनएस में। यहाँ पर जो अनडाइजेस्टेड फूड होते हैं वो यहाँ पे स्टोर किए जाते हैं। Anus lies at the base of the abdomen through this solid waste substance leave the body. यहाँ से जो सॉलिड वेस्ट सब्सटेंस होते हैं यहाँ से लीव कर दिए जाते हैं। उसके बाद में ग्लैंड्स के बारे में पढ़ लेंगे। ग्लैंड्स, सलेवरी ग्लैंड्स क्या होती हैं? Salivary gland glands produce saliva through a system of ducts. यहाँ पे प्रोड्यूस होता है saliva. Saliva contains the M I enzyme amylase which digest starch. इसमें एंजाइम पाया जाता है एमाइलेज जो कि स्टार्च को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। और इसमें एक और एंजाइम पाया जाता है टायलिन, टायलिन एंजाइम पाया जाता है इसमें एक, जो prevent microbial growth in the mouth. 0.5 to 1.5 litre saliva produce. ये एक टाइम में लगभग एक डेढ़ लीटर सलाइवा, 0.5 से 1.5 लीटर सलाइवा प्रोड्यूस करती है। उसके बाद में हम देख लेंगे रेक्टम एंड एनस जो कि मैंने भी पढ़ाया, उसका फिगर देख लीजिए, इसमें दिया हुआ है। उसके बाद में सलेवरी ग्लैंड्स, ये है सलेवरी ग्लैंड्स का फिगर, इसमें इसके पार्ट्स दिए हुए हैं। Sublingual duct, lingual frenulum, opening of submandibular duct, sublingual salivary gland, submandibular duct, submandibular salivary gland, parotid salivary. उसके बाद में जो सेकेंड ग्लैंड है लीवर। लीवर का जो कलर होता है वो रेडिश ब्राउन होता है। और ये जो होता है वो राइट साइड में अपर एब्डोमेन, अपर पार्ट में, upper part of the abdomen right side में सिचुएटेड होती है। Large gland of the body, ये जो लीवर होता है ये सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड है हमारी बॉडी की। सिक्रीट बाइल जूस, और ये बाइल जूस को सिक्रीट करती है। Bile juices stored in a sac called gall bladder, और ये बाइल जूस को स्टोर्ड करती है गॉल ब्लैडर में। Important role in the digestion of fat, और ये जो बाइल जूस होता है ये डाइजे फैट के डाइजेशन में हेल्प करता है। Has the has the power of regeneration. Pancreas, उसके बाद में जो थर्ड ग्लैंड है वो है pancreas. It's cream coloured gland located just below the stomach.
ये जो पेनक्रियाज होती है इसका कलर जो होता है क्रीम कलर में होता है और ये स्टमक के जस्ट उसी के नीचे हो, लोकेटेड होती है। प्रोड्यूस पेनक्रियाटिक जूस, ये पेनक्रियाटिक जूस को प्रोड्यूस करती है और जिसका काम होता है कार्बोहाइड्रेट्स एंड प्रोटीन्स को सिंपल फॉर्म में चेंज करती है। और जो पेनक्रियाज होती है ये इंसुलिन नामक इसमें हार्मोन पाया जाता है जो कि शुगर लेवल को रेगुलेट करती है। लीवर के पार्ट्स दिए हुए हैं जिसमें कि right lobe, coronary ligament, left lobe and ये लिगमेंटम टेरेस, गॉल ब्लैडर होता है जो जिसमें जो थोड़ा सा दिखाया गया है, इसको बोलते हैं हम फ्लेसीफॉर्म लिगमेंट। और उसके बाद में आता है पेनक्रियाज। पेनक्रियाज के पार्ट्स जो हैं उसको देख लीजिए। पेनक्रियाज में क्या होता है, इसको जो होता है इसको हम बोलते हैं gall bladder, duodenum, ampulla Vater, common bile duct, bile juice जो होता है वो यहाँ पे, यहाँ से ऐसे से आता है, एंड पेनक्रियाटिक डक्ट। उसके बाद में हम जानेंगे जो ह्यूमन डाइजेशन सिस्टम होता है वो कैसे होता है। Food moves to the stomach through the oesophagus by peristalsis movement. जो फूड होता है वो इस एसोफेगस के थ्रू स्टमच में पेरिस्टालिसिस मूवमेंट से आता है। By secretes of the stomach the food digested and proteins are converted into simpler form. और स्टमच में जो डाइजेस्टिव जूसेस होते हैं और जो प्रोटीन्स होती हैं उनके सिंपल फॉर्म में चेंज हुए। Partly digested food enters to small intestine chyme. और जो डाइजेस्टेड फूड होते हैं उनको स्मॉल इंटेस्टाइन में भेजा जाता है। Pancreatic juices acts on carbohydrate and fats. जो पेनक्रियाटिक जूस होते हैं उनका काम होता है कार्बोहाइड्रेट एंड फैट्स को सिंपल फॉर्म में चेंज करना। बाइल जूस जो होते हैं ये फैट्स को डाइजेशन करने में हेल्प करते हैं। उसके बाद में होता है कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है। उसके बाद में आता है प्रोटीन्स। प्रोटीन जो होता है ये अमीनो एसिड में चेंज होता है। फैट जो होता है fatty acid and glycerol. Digestion will complete and absorption takes place in in small intestine. जो डाइजेशन कंप्लीट होता है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में कंप्लीट हो जाता है। Villi helps to increase absorption area. जो विली होती है वो एब्जॉर्प्शन एरिया होता है। जो फूड होता है उसके बाद में लार्ज इंटेस्टाइन में ए, आता है और वहाँ पे वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है। Waste materials will store in rectum. जो वेस्ट मटेरियल्स होते हैं वो रेक्टम में स्टोर होते हैं और एनएस के थ्रू रिमूव कर दिए जाते हैं। यहाँ पे कुछ ऑर्गन्स दिए गए हैं उनके मूवमेंट और डाइजेस्टिव जूसेस एंड एंजाइम और जो ब्रोकन डाउन हो करते हैं उसको दिया गया है। माउथ में क्या होता है कि च्यूइंग, माउथ में होता है, च्यू करता है वो फ़ूड को और वो सलाइवा को, सलाइवा जो होता है उसमें मिक्स करता है और जो कि हाँ ब्रेक डाउन होता है स्टार्च में कन्वर्ट होता है। ओसोफेगस में जो मूवमेंट होता है पेरिस्टालिसिस मूवमेंट होता है। स्टमच में जो होता है चेयरिंग होती है और जो जूसेस होते हैं hydrochloric acid and digestive juices में होते हैं जो कि सिंपल प्रोटीन को सिंपल फॉर्म में चेंज करते हैं। और उसके बाद में आता है पेरे स्मॉल इंटेस्टाइन जो होती है उसमें पेरिस्टालिसिस मूवमेंट होता है, digestive juices and carbohydrate and protein, carbohydrate and starch में कन्वर्ट करता है, ब्रोकन डाउन करता है इसको सिंपल फॉर्म में। उसके बाद में पेनक्रियाज जो होता है, पेनक्रियाटिक जूस को इसमें जो जूसेस होते हैं वो पेनक्रियाटिक जूस जो जिसका काम होता है कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन को सिंपल फॉर्म में चेंज करना। लीवर में जो होता है बाइल जूस होता है, बाइल जूस जो कि फैट्स को डाइजेशन करने में हेल्प करता है। उसके बाद में आता है लार्ज इंटेस्टाइन में जो होता है peristalsis movement, water absorption area होता है, यहाँ पे वाटर एब्जॉर्ब किया जाता है। उसके बाद में आता है ruminants. Ruminants ruminants are the grass eating animals which has rumen. The digestive tracts consist of the following: mouth, first है mouth, mouth, oesophagus, four compartment of stomach. Stomach के फोर कंपार्टमेंट होते हैं, इसमें पहला है rumen, reticulum, omasum, abomasum, small intestine, ला लार। इसके जो स्टमच के फोर कंपार्टमेंट होते हैं, rumen, reticulum and omasum, abomasum. जो रूमेन होता है इसमें एक जो स्पेशल बैक्टीरिया पाया जाता है रूमिनोकोकस फ्लेविफेशियंस, जो कि सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। उसके बाद में आता है rumination. Half chewed food solve and goes from mouth to the rumen. जो हाफ भोजन होता है उसको रूमेन में भेजता है और उसके बाद में जो बैक्टीरिया होता है उस सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करता है। उसके बाद में सेकंड चैम्बर में जाएगा रेटिकुलम में, और उसके बाद में जो हाफ डाइजेस्टेड फूड होते हैं उनको हम कर्ड में वो स्टोर करके रखता है। और उसके बाद में फिर से जो कर्ड में रखा हुआ स्टोर करके रखे रहते हैं फूड को, उसके फिर से माउथ में लेकर आएँगे और उसके बाद में उसको भोजन को जो च्यू कर लेते हैं उसको हम रूमिनेशन कहते हैं। इस टाइप्स के एनिमल्स को हम रूमिनेंट्स भी कहते हैं। उसके बाद में आता है न्यूट्रिशन इन अमीबा। ये ऑब्टेन करता है फूड, फूड जो होता है इनगल्फिंग करता है, उसके बाद में डाइजेशन करता है। फूड वैक्यूल जो होता है इसमें इसमें डाइजेस्टिव एंजाइम पाए जाते हैं जहाँ पर इसका फूड जो होता है वो डाइजेशन होता है। उसके बाद में जो फूड होते हैं वो काइटोप्लाज्म में जाते हैं, हैं। उसके बाद में जो एब्जॉर्ब्ड न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसका एनर्जी में कन्वर्ट करता है, रिलीज करता है, और जो उसके बाद में वेस्ट मटेरियल्स को फूड वैक्यूल्स के थ्रू ये रिमूव कर देता है। अब उसका प्रोसेस देख लीजिए, फूड को लेता है, उसके बाद में पिसोपीडिया थ्रू ये अमीबा के पार्ट्स हैं।